HELLO FRIENDS, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब CHANNEL पर। आज मैं आपके साथ सोया चाप की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ RESTAURANT STYLE में। बिल्कुल ही डिलीशियस बनेगी, आप एक बार बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छी बनेगी। तो चलिए फिर आज स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारा सामान रेडी करके रख रखा है। ये है चाप, इसको मैंने धो के इसकी डंडियाँ निकाल के एक चाप के 3 पीस कर लिए हैं। ये 6 से 7 प्याज काट रखी है मैंने, 2 हरी मिर्चें, 1 इंच अदरक का टुकड़ा काट लिया है। ये है लहसुन, और ये मैंने 6 से 7 टमाटर काटे हैं। जितनी प्याज और उतने ही टमाटर का भी यूज़ करना है हमें। और ये है 4 चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, 1.5 चम्मच देगी मिर्च, और ये है आधा चम्मच हल्दी पाउडर। ये है फ्रेश क्रीम और ये बटर, 2-3 दालचीनी, 1 बड़ी इलायची, 1 तेज़पत्ता, 3 इलायची हरी वाली छोटी इलायची और 4 लौंग के टुकड़े। और ये है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल थोड़ा ज़्यादा लगे क्योंकि हमें चाप भी फ्राई करना है। और ये है चाट मसाला। तो आइए हम जार में पहले हम टमाटर, लहसुन और अदरक, इन तीनों का पेस्ट बना लेंगे। तो ये मैंने टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट तैयार कर लिया है। तो आइए हम अब गैस ऑन करते हैं। तो जैसे ही हमारी कढ़ाई गर्म हो जाएगी हम इसमें ऑयल डाल देंगे। तो अब हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है, अब हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। हम इसमें सारे चाप नहीं डालेंगे, उतना ही डालें जितना कि आपके ऑयल में आ जाए। और इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। इसे डीप फ्राई इसलिए नहीं करना है क्योंकि फिर उसके बाद चाप हार्ड हो जाते हैं। जब इसका हल्का हल्का कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे और हमारे जो बाकी का चाप है हम उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे चाप का कलर ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए कितना फूले फूले बने हैं, इनके अंदर तक तेल चला गया है। तो हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारे चाप अच्छे से फूल गए हैं। तो ये देखिए हमारे सारे चाप फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे मैरिनेट करेंगे। तो हम इसमें इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसमें हम मक्खन डालेंगे।
हमारे चाप गरम ही है, गरम गरम चाप में हमें मक्खन डालना है और इसमें हम डालेंगे चाट मसाला और थोड़ा सा दही। ठीक है, तो अब हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ठीक है, तो ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं मैरिनेट होने के लिए। अब हम अपनी कढ़ाई में प्याज डाल लेंगे। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि ये ब्राउन ना हो जाए। तो हम इस प्याज को 10 मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए ये हमारी प्याज भुन गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसे थोड़ा देर ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। जब हम प्याज को भून के फिर उसको पीस के मतलब डालते हैं ना सब्जी में, तो सब्ज़ी का जो टेस्ट है ना वो और उभर के आता है, बहुत ही यम्मी बनती है सब्जी। तो हम इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हम इस ऑयल में अपने खड़े मसाले डाल देंगे। तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी, इनको हल्का सा भूनेंगे। तो ये हल्का हल्का भुन गया है। अब हम इसमें पेस्ट ऐड कर देंगे।
अब हमें टमाटरों को बहुत ही अच्छे से भूनना है। जितना अच्छे से भूनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा, इसलिए जल्दबाजी ना करें, आराम से बनाएं। ये देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। कम से कम इसमें 10 मिनट लगेंगे इनको भूनने में। ये देखिए साइडों में से तेल निकलने लग गया है, इसका मतलब हमारे टमाटर अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर, ये मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर भी लिया है थोड़ा सा, गरम मसाला, देगी मिर्च पाउडर और हल्दी। सारे मसालों को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेंगे और हल्का सा पानी भी डाल लेंगे ताकि हमारे मसाले जले ना। हल्का हल्का ही पानी डालना है हमें। अब हमें मसाले को अच्छे से भूनना है। जितना अच्छे से मसाले को भूनेंगे उतना ही सब्जी में अच्छा टेस्ट आएगा। हल्का हल्का ही पानी ऐड करेंगे। तो हम इस मसाले को कम से कम 10 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद इसमें हम प्याज का, जो हमने प्याज भूनी थी उसका पेस्ट बना रखा है, उसके पेस्ट को इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें हमने जब प्याज भूनी थी उसका पेस्ट बना के रख लिया है। ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया था भुनी हुई प्याज का। अब हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हमें अच्छे से भूनना है। 5 से 7 मिनट तक हम इसे भूनेंगे और इसी स्टेज पे हम थोड़ी सी क्रीम भी ऐड कर देंगे। ये देखिए मुझे तो अभी से ये बहुत लजीज लग रही है देखने में और खाने में भी उतनी ही लजीज होगी। तो ये देखिए हमारे सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं, साइडों से तेल निकलना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें अपने चाप ऐड कर लेंगे जो हमने मैरिनेट करने के लिए रखे हुए थे।
इसको हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हल्का सा पानी ऐड कर देंगे। अब हम इसे हम 5 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। और ये देखिए क्या ज़बरदस्त लग रही है ये soya chaap ki sabji. मुझे तो ये बहुत पसंद है, आप भी अपने घर में बना के देखिएगा। आपको नहीं पसंद होगी ना तो भी आप उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। अब हम इसमें हल्का हल्का पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, ये तो अभी ही देखने में इतनी लजीज लग रही है। अब इसमें जो दही वगैरह था ना, तो हमें उसे 5 मिनट तक कम से कम भूनना है। जो हमने चाप को जो हमने तेल में फ्राई किया था, हमारे चाप जो थोड़े फूल गए थे, तो उससे ये होता है, जैसे हम अब ग्रेवी डाल, हमने इसमें डाला है मसाले में चाप, तो इसमें चाप के अंदर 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 तक पूरा मसाला जाएगा, तो उससे इसका टेस्ट और अच्छा आएगा। इसे बस हम 5 मिनट के लिए भूनेंगे। ये देखिए साइडों में से तेल बाहर आने लग गया है, तो इसका मतलब हमारे जो हमने चाप में दही वगैरह डाली थी सब कुछ अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। और ये देखिए गाइस, ये आपको देखने में मटन जैसा लग रहा होगा इस टाइम बिल्कुल ही। हल्का हल्का पानी ऐड करेंगे, उतना ही पानी ऐड करना है जितनी आपको ग्रेवी चाहिए। तो देखिए इसमें पानी तो डालना ही है ताकि हमारी ग्रेवी चाप के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए, अंदर अंदर तक टेस्ट आए उसका। अब हम इसे 5 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। तो हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं। 5 मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। वाह जी वाह, ये देखिए क्या ज़बरदस्त लग रही है सब्जी। आप इसको खाएंगे तो सच्ची में खाते रह जाएंगे। मैं तो बस इंतज़ार कर रही हूँ कि मैं कब खाऊं। अब हम इसमें सब्जियों की शान धनिया ऐड कर रहे हैं। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
और हम इसमें जो हमने मक्खन बचाया था थोड़ा सा, इसमें वो भी ऐड कर देंगे। तो अब हम इसे मिक्स कर देंगे जो हमने मक्खन और धनिया पत्ता डाला है। और हमारी सब्ज़ी हो चुकी है रेडी। बट हमें इसे बस अब खाली 2 मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद हम इसे आपको सर्व करके दिखाएंगे। इसे आप तंदूरी रोटी के साथ खाएंगे तो और भी अच्छा लगेगा। और तंदूरी रोटी, नान या फिर आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको खाने में। तो अब हम 2 मिनट हो चुके हैं, हम गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ और अब हम आपको सर्व करके दिखाएंगे। तो ये देखिए, हमने अपनी सब्जी को सर्व कर दिया है। ये देखने में कितनी ही यम्मी लग रही है और हमारे जो चाप है ना, ये बिल्कुल ही सॉफ्ट बने हैं और इसका कलर भी कितना अच्छा लगा है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्जी को घर पे बनाइएगा अच्छे से और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि सब्जी कैसी बनी है। So thank you.